ओके हे ओल्राइट एंड वेलकम टू अलिन टुडेइज डिसकेशन नाव देखिए सबसे इंपोटेंट न्यू जो अभी आ रही है वो है जर्मनी की सरकार ने अभी रश्यन बेजड एक डार्कनेट मार्केट प्लेस है जिसका नाम हाइड्रा है हाइड्रा के अंदर बहुत पीपल काम करते हैं और उस डार्कनेट मार्केट प्लेस को चलाते हैं अभी जब यहाँ पर इलीगल चीज़ें हो रही है तो जर्मनी की सरकार ने इस सबसे बड़ी डार्कनेट मार्केट प्लेस जो रश्यन पीपल को सर्व करती है उसको पूरी तरह सट डाउन कर दिया है स समझ मारा है अब इसमें क्या है कि जर्मनी ने साती सात में अब क्रिप्टो करेंसी से जब भी डार्कनेट यूज करते हैं अभी मैं पूरा एक्स्प्लेइन करूंगा डार्कनेट क्या है बट डार्कनेट का जो ट्रांजेक्शन होता है वो क्रिप्टो करेंसी में होता जैसे bitcoin अब उस system के अंदर 25 million जो bitcoin है वो भी Germany की सरकार ने कर दिया कहने का मतलब Germany में इतनी सारी चीज़े हैं ऐसे law हैं जो किसी भी digital चीज़ों को ban कर सकते हैं even वहाँ पर consumer के ऐसे भी law हैं जैसे यहाँ तो होता है कि आधार कार्ड अगर किसी website में तो बहुत time लग जाएगा आपको उसको delete करने में आपकी facebook में कोई video है personal आप नहीं चाते कि वो जो video है वो दूसरों तक जाए और आप delete करवना चाते हो और वो किसी दूसरे account से posted है तो जब आप यह email करते हो तो बहुत लंबी process से आपको गुजरना पड़ता है क्योंकि यह facebook किसके basis पर काम करता है इंडिया के कानून के अंदर अब देखिए तो मैं यही बात कर रहा हूँ कि darknet darknet से related जितने भी cybercrime से related जो कानून है जो भारत में operate करते हैं वो IT act के अंदर आते हैं IT act 2000 अभी हाली में टिक टॉक बैन हुआ यह सब अभी कल की एक news थी 22 YouTube चैनल बैन हो गए anti Indian sentiment और fake news फैलाने में तो यह सब IT act के अंदर होता है बट हम बात करते हैं Hydra की ठीक है क्योंकि यह सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए इससे पहले कि Bitcoin से transaction जो होता है वो Cryptocurrencies वाले transaction होता है जो Darknet चलाती है ठीक है अब Hydra क्या है Hydra उन consumer को target करता है जो Russian people से है Narcotics जैसे Morphine Opium इन सब को बेचा जाता है इसमें बट Hydra इतने तक तो ठीक था जब पता लगा Germany की सरकार को कि जो Hydra है वो लोगों के credit card का data चोरी कर रहा है counterfeit currency नकली note बना रहा है fake identity document बना रहा है और जो लोग Tor encryption network का use कर रहे है उनके लिए fake masking बना रहा है मतलब एक ही नाम के वो 100 नाम बना दे रहे है ठीक है पंकजबोरा के वो 100 पंकजबोरा कर दे रहे है अब जानने में दिक्कत इससे सबसे बड़ी illegal corruption बढ़ेगा अब साथी साथ तो जर्मन पुलिश ने देखा कि क्या चीज़ें चल रही हैं तो उन्होंने that have shut down server of the world largest illegal darknet marketplace Hydra and seized bitcoin worth 23 million euros 25 million dollar जो हैं वो siege भी कर लिए तो जर्मन की पुलिश ने ये चीज़ें भी की अब साथी साथ एक चीज़ मैं आपको बता दूँ इस पूरी news के अंदर जो Hydra है उस system के अंदर जो भी darknet की marketplace है उस system के अंदर bitcoin bank mixer भी होता है अभी मैं आपको bitcoin भी बताऊंगा बट सबसे पहले हम जालनेते हैं darknet फिर हम ये भी जानेंगे कि darknet के लिए भारत में कोई provision है क्या इससे पहले कोई भारत में arrest हुआ है क्या वो भी हम इस news से cover कर लेंगे बट notes में जाने से पहले आप telegram application download कीजिए search box में type कीजिए PR publication और यहाँ पर daily के basis पर जो top two trending topic होते हैं जो आपके UPSC exam में बहुत possible chances हैं कि वो आएंगे उसकी answer writing उसके free notes आपको इस group में मिल जाएंगे तो आपको इस channel को join कर लेना है already your UPSC aspirant series 5000 इस group से जुड़े होए हैं तो start करते हैं आज का सबसे पहला topic darknet darknet होता क्या है और क्यों यह Russian based darknet illegal चीज़ें कर पा रहा था कैसे कर पा रहा था तो यह आपको PR publication के free group में मिल जाएगा पूरे notes हैं prelims और mains के topic रहेगा science and tech ठीक है 6 अपरल का यह notes है darknet अब देखो जब भी बहुत अच्छे सी समझते हैं जब भी आप Google खोलते हो internet खोलते हो तो उसमें 3 layer होती है ठीक है आपने laptop खोला अपना और खटकुट खटकुट किया और Google खोल दिया internet खोल दिया अब भाई साब internet में 3 layer होती है जो पहली layer होती है public वाली होती है अब साथ में आपके example के लिए basis पे आप विजन IS, दिरिष्टी IS, वाजी राम ये सब अलना फिनना आप सर्च करते रहते हो तो ये आपको public में मिल जाती है तो ये पहली layer होती है internet की जो सभी access कर सकते हैं आप भी कर सकते हैं, मैं भी कर सकता हूँ इंटरनेट का और internet की जो तीन layer में ये सबसे कम होता है, सिर्फ 4% तो यहाँ पर ये जनरल, सोचो internet की सिर्फ 4% ये पहली layer है सिर्फ 4 परस्ते जिसमें हम public data यूज करते हैं तो बागी सोचो back end में कितनी चीज़ें हो रही होंगी internet में सेकंड लियर होती है आपकी deep web deep web is a network where data is stored and inaccessible database and cannot be accessed through traditional search engine like google, it used to provide access to specific group of people उस data को निकाल सकते हैं अब इसमें क्या है, second layer में बात की जाती है, कि देखो आपने facebook बनाया facebook में login कर दिया आप उने तो आपका name, date of birth, phone number ये data कहां store होगा deep web में, जो कि internet की second layer होती है, तो समझ मारा concept internet खोलते ही, आपको तीन layer मिलेंगी, पहली layer जो public की होगी, जहां पर आप normal website open करते हैं, facebook, twitter, amazon, ये सब चीज़े दूसरी, या तो vision is के ये अब suppose ये पहली layer होगी, अब ये सिर्फ 4% contain कर रही है, अब internet की जो दूसरी layer होती है, वो होती है, आपकी deep web, अब आपने suppose vision is में अपना data डाला, कि alana falana मैं test series लेना चाहता हूँ, मेरा नाम ये है, मेरा वो ये वो, result आने के बाद वो क्या करेंगे, आपका जो नाम होगा, वो अपने poster में डाल देंगे, सिर्फ registration के basis भई अब वो जो data है, वो जो store होगा, आपका नाम पता, आपने तो register कर लिया, उसमें पता नहीं है email ID, phone number डाल दिया, आपने rank 1 लेके आ गया, अब वो क्या कहेंगे कि हाँ, यहाँ पर से यह, तो वो data जो store होता है, वो second layer में store होता है, जो कि normal search engine से तो नहीं search होता है, ठीक है specific group of people वो data निकाल सकते हैं, यह data generally sensitive होता है, अब यह data तो मैं एक parameter बता रहा हूँ आप लोगों को, जो bank वाले हैं, Reserve Bank of India है, State Bank of India है, यह सब तो online काम कर रहे हैं, तो सोचो इनका data कितना जादा important होगा, तो यह सब data deep web में store होते हैं, तो अगर SBI चाहेगा, तब ही वो data निकाल सकता है क्योंकि उसमें Google भी permission देता है, ठीक है, तो okay, second चीज, अब आती है third layer third layer is the dark net, which is also known as a part of deep web तीसरी और सब से important है dark net, जो अभी हम पढ़ने जाने वाले हैं, इसी dark net marketplace को जर्मनी की सरकार ने अभी पूरी तरह sundown कर दिया है, तो dark net part है अपने deep web का, it is a network built over internet which is encrypted, तो यह क्या है, यह एक network है internet पे, जो encrypted है, मतलब आप, मतलब उसको decifer ही नहीं कर सकते, जैसे बहुत सारे ऐसे pillars हैं ancient history में जो decifer नहीं हुए हैं, बहुत सारी चीजें लिखी हुई, decifer नहीं हुई हैं, यहाँ पर भी इनको monitor कर पाना, इनको पूरी तरह decifer कर पाना, ठीक है, crypt कर पाना एक तरह से, जो ताला है, वो तोड़ पाना, वो possible नहीं हो पाता, बहुत time लग जाता है तो यह basically ऐसे नहीं होता है कि आप normal अपने laptop से जाओगे नहीं, उसके लिए एक certain type of आपको software चाहिए होंगी, आपके पास laptop है, तो उसमें tor browser tor network यूज होगा चीक है, personal computer से ही connect रहते हैं the onion router, अभी यह क्या है इसको भी discuss करेंगे, बड़ यह तीसरी layer सबसे खतरनाक है only by using special software like tor, इसमें special software use होंगे tor, the onion router, अभ यह क्या है, या i2p से ही यह चलेंगे, पहला और दूसरा, देखो पहली layer आप सब लोग कर लेते हैं, दूसरी layer जो data जो बड़ी बड़े group of people, जो private companies होंगे, वो store करने के पैसे देती हैं और वो ही access कर पाएंगे, तीसरी layer यही dark web का ही part है, dark net अब इसको चलाने के लिए, ऐसा normally आप google search engine से नहीं कर सकते हैं उसके लिए नए software चाहिए होंगे तो direct आप से पूछा जाएगा, tor क्या है, कोई agriculture की खेती है, क्या नहीं, tor का मतलब है, the onion router, या I2P से भी यह open हो सकता, I2P क्या है, invisible internet project, ठीक है जैसे VPN होता न, virtual private network, जब क्या होता है बहुत सारी website ban कर दी जाती है, जैसे पाकिस्तान का एक YouTube channel ban कर दिया, वो इंडिया वाले उसको नहीं कर पाएंगे, बड़ करना चाते हैं, तो VPN को खोलेंगे, पाकिस्तान का proxy लगाएंगे, और server लगाएंगे, और cut cut cut, खुल जाएगा, चलिए, अब dark net से related चीजें आपने समझ लिएं, कि जो तीसरा net है, यह है, dark net जो इसरी लिएर है, dark web will not be pulled up internet searches, thereby offering a high degree of anonymity, अब इतना ज़्यादा secure होता है, कि एक जो बंदा transaction कर रहा है, वो भी समझ नहीं पाएगा, ओके, नव तो special software है TOR, ठीक है, dark net में जाएगा, ओके, clear, अब now dark net में कौन-कौन सी चीज़ें हैं, जैसे drugs, pornography, hacking, यह सब चीज़ें, even यह भी आया था, कि अभी जो आप Netflix में movies देखते हैं, वो भी dark net web market places में, cheap rates में बेची जा रही थी, TOR network को use किया सबसे पहले, Arab spring के, during जब Arab spring चल रहा था, उनके activist ने use किया था TOR network को, ताकि जो अपने basis पर internal dispute चले थे, तो अपनी TOR network अगर आजादी से पहले होता, तो हमारे लोग भारित के कितने सात्र थे, कि इतने अंदर ही अंदर एक दूसरे से political relation बना देते थे, तो चो TOR network होता, तो software और पहले ही भारत देश आजाद भी हो जाता, चलो उसके बारे में बात में बात करेंगे, बट dark net and India, हमारे भारत में ऐसी कुछ चीज़ें होती है, तो उसको हम control कैसे करेंगे, वो है, उसके लिए हमारा IT act 2000, ठीक है, और उसके बाद IT act 2008 है, जिसमें section 69 A है, जिसका मतलब क्या होता है, कि अगर कोई भी facebook में offensive content post करेगा, तो उसको jail में डाला जा सकता है, ठीक है, उसके साथ 2021 में IT act आया, जो अभी tik-tok, ये सब बैन हो रहे हैं, वो उसी IT act के basis पर ही बैन किये जा सकते हैं, तो वो ही है dark net, तो जितना भी cyber crime होता है, वो कौन डिल करता है, information technology act, जनरली, अभी ये किसके अंदर आता है, ministry of electronics and information technology, कोई कहेगा यार, एक जरूरत क्या है, तो आप कहोगे, इस जो law है, उसको बदलना चाहिए, और उसको ministry of form of affairs के अंदर डालना चाहिए, देखो कितना अच्छा suggestion है, क्योंकि cyber crime एक बहुत worst crisis है, और इससे बहुत illegal चीज़ें हो रही है, ड्रक्स, even human trafficking, transaction वहाँ होता है, human trafficking भी इससे weapon मंगाई जाते हैं, सोचो, भारत में बहुत ज़्यादा जो पाकिस्तानी टेरिरिस्ट हैं, वो dark net का यूज़ करते हैं, ताकि वो weapon खरीदे पाएं, अब weapon खरीदेंगे, तो simple सी बात है, उनकी identity disclose नहीं होगी, राइट, चलिए, तो साथी साथ एक NCB के बारे में भी include कर देता हूँ, NCB Narcotics Control of Bureau है, वो 1986 में बनी थी, 1985 के एक्ट से, क्यों ये मैं पढ़ा रहा हूँ, जितने भी अभी जो सारुखान का बेटा है, और बहुत सारी लोग ड्रक्स में पकल लगे थे, वो NCB देख रही थी, NCB का एक्ट 1985 वाला है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है, एक्ट, एक्ट का मतलब, कोई बिल लोग सबह में पास हुआ, राज्य सबह में पास हुआ, अब ये न्यूज में इसलिए पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि NCB ने सबसे पहले एरेस्ट किया था, कंट्री का फॉस्ट, मतलब भारत का First Darknet Narcotics Operative, जो NDPS Act के अंदर ही होता है, तो समझ मारा, NCB ने एरेस्ट किया था, पहले डारकनेट को, ठीक है, जो मॉर्फिन, ये सब ड्रक्स वगरा बेच रहा था, तो NCB ने एरेस्ट किया था, समझ मा आ गया, तो ये है आपका आज के नोट्स, अब साथी स मैं आपको Bitcoin Bank Mixer भी बता देता हूँ, Bitcoin Cryptocurrency है, जनरली इसमें सिस्टम होता है, आपका, कि आप transaction कर रहे हो, दूसरे को Bitcoin में, तो इसमें third party क्या होती है, वो transaction को ऐसा बना देगी, कि आप identify भी नहीं होगे, तो इसी को कहते हैं, Bitcoin Bank Mixer, ओके, अब एक और TOR क्या है, TOR है, The Onion Router, Free or Open Source Software है, जनरली इसमें क्या है, Anonymous Communication के लिए ये यूज किया जाता है, Anonymous Communication का मतलब, अगर A, B point, देखो, बहुत सिंपल है, मैं उसको basis पर आपको समझाता हूँ, बहुत सारे Relay Network होते हैं, Relay Network, इतने ज़्यादा, देखो, Relay Network क्या होते हैं, मैं यहाँ से समझाता हूँ, इतने ज़्यादा डूर हैं, तो इनकी Identity catch कर पाना बहुत ज़्यादा difficult हो जाता है, तो यही Relay का यूज करता है, तो बहुत सारे यहाँ पर, तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर डारेक्ट लिंक का absence होगा, ठीक है, तो यह PDF भी आपको उसी में मिल जाएगे, देखे, router list, यह Relay Network का यूज होता है अपनी Identity छुपानी के लिए, ठीक है, तो अभी हाली में क्या हो रहा था, बहुत सारे जो Hydra है, वो क्या कर रहा है, लोगों की Credit Card का डेटा यह सब चुछी कर रहा है, अब नाव देखिए, आप हमारे डेली के Paid Courses भी जॉइन कर सकते हैं, हमारे दो C Courses है, राइट, फर्स्ट है है, लेवल अप करेंट अफियर बैच, डेट वाइस करेंट नोट्स, क्रिस्प नोट्स होंगे, पूरे एक साल के लिए हैं, दस एपरेल तक 299 रुपीज इनका प्राइस है, 750-513-4891 में गूगल पे फॉन पे करके, हम आपको इसमें एड कर ल आएगा, सिमिलर प्रोसीज है, इसको लेने का और प्र पॉब्लिकेशन मुबाइल अप्लिकेशन डाउनलोड कर सकते हो, इनको लेने के लिए, थैंक यू, हैब अनाइस टेक,